तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आठ स्टॉक्स के बारे में और उनसे जुड़ी हुई कुछ अपडेट्स आपको मैं इस वीडियो में देने वाला हूं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे one of the leading private sector bank यानी कि दोस्तों HDFC bank के बारे में। और आज ही इस बैंक के क्वार्टर थ्री के नंबर्स आए हैं और बहुत ही स्टेलर नंबर दोस्तों हमको यहाँ पर देखने को मिले हैं। प्रॉफिटेबिलिटी में आप देखिए दोस्तों 18% की ग्रोथ, बहुत ही गजब की ग्रोथ यहाँ पर हमको प्रॉफिट में देखने को मिली है। साथ ही साथ नेट इंटरेस्ट इनकम देखिए आप, करीब 18,000 करोड़ का नेट इंटरेस्ट इनकम, बहुत ही ज़बरदस्त। करीब करीब year on year percentage terms में आपको बताऊं तो दोस्तों यहाँ पर करीब 13% की ईयर ऑन ईयर ग्रोथ हमको आती हुई देखने को मिली है। साथ ही में कंपनी ने यहाँ पर जो एसेट क्वालिटी है वो भी सीक्वेंशियली इंप्रूव की है। इस बैंक की एसेट क्वालिटी सीक्वेंशियली इंप्रूव हुई है, चाहे हम बात करें ग्रॉस एनपीएस की या फिर नेट एनपीएस की। और साथ ही में दोस्तों एक इंपॉर्टेंट मैट्रिक है वो है कंपनी के एडवांसेस, यानी कितने लोन दिए हैं। तो ईयर ऑन ईयर 16% की लोन यहाँ पर कंपनी ने बांटे हैं, जो कि गजब की है दोस्तों। मतलब कि यहाँ पर क्रेडिट ग्रोथ वापस से आती हुई नजर आ रही है। मुझे लगता है तो यहाँ से बैंकिंग सेक्टर अच्छा करता हुआ नजर आएगा। HDFC bank के नंबर्स में यहाँ पर हमको क्लियर कट देखने को मिल रहा है। साथ ही साथ डिपॉजिट की जो ग्रोथ है वो 14% की डिपॉजिट ग्रोथ है। कासा की ग्रोथ अगर मैं आपको बताऊं तो 24% कासा ग्रोथ यहाँ पर देखने को मिली है। तो ओवरऑल काफी अच्छे नंबर्स हमको देखने को मिले हैं और जो क्रेडिट कॉस्ट है वो भी काफी इंप्रूव हुई है, पॉइंट नाइन्टी के आसपास आती हुई देखने को मिली है, जो कि अराउंड वन पॉइंट टू फाइव पर जो है वन पॉइंट टू फाइव के आसपास थी। वो क्रेडिट कॉस्ट भी यहाँ पर कम होती हुई नजर आई। तो ओवरऑल काफ़ी गजब के नंबर हैं। अब मंडे के दिन यहाँ पर कैसी रह सकती है प्राइस में मूवमेंट, तो मुझे लगता है दोस्तों मंडे के दिन प्राइस में मूवमेंट हमको पॉजिटिव देखने को मिलेगी, लेकिन डिपेंड करता है मार्केट इसको कैसे लेता है, क्योंकि देखिए नंबर जो है इनलाइन आए हैं, जो स्ट्रीट एस्टिमेट्स थे उसके यहाँ पर अनुसार ही नंबर आते हुए देखने को मिले हैं। तो मोस्ट प्रोबेबली पॉजिटिव मूवमेंट हमको देखने को मिलेगा। अगर नेगेटिव होता है तो अगेन दोस्तों मैं आपको कहना चाहूँगा इस बैंक में जितना एक्यूमुलेट आप कर सकते हैं उतना कर लीजिए, क्योंकि लॉन्ग टर्म में यहाँ पर क्रेडिट ग्रोथ साइकिल जो है वापस से रिवाइव होती हुई नजर आ रही है और यहाँ पर इकोनॉमी ग्रो होगी तो उसमें उसके पीछे दोस्तों जो पिलर्स होते हैं किसी भी इकोनॉमी के लिए वो होते हैं फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस। और यहाँ पर HDFC bank एक दिग्गज बैंक है और देखिए इकोनॉमी चाहे 5 ट्रिलियन हो चाहे 10 ट्रिलियन हो, यहाँ से जो बड़े बैंक हैं जिनका मैनेजमेंट अच्छा है, जिनके एग्जीक्यूशन कैपेबिलिटीज अच्छी हैं, वो आपको और भी बड़े होते हुए देखने को मिलेंगे। ऐसा नहीं है कि HDFC bank की ग्रोथ रुक गई है, ग्रोथ दोस्तों अभी स्टार्ट हुई है, क्योंकि इकोनॉमी यहाँ से अभी जो है ग्रो होना अभी चालू हुई है और उसके लिए बैंकिंग का जो है सेक्टर जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पर देखिए आपको पता होगा जो जो इंडेक्स में वेटेज है फाइनेंशियल सेक्टर का वो 37% के आसपास है। वो क्यों है? क्योंकि इकोनॉमी का दोस्तों जो जो अगर आप कह सकते हैं कि जो प्रोवाइड कराएगा सपोर्ट इकोनॉमी को ग्रो होने के लिए, वो दोस्तों यहाँ पर जो है फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन ही होंगे। तो HDFC bank यहाँ पर एक प्राइम बेनिफिशियरी हो बनता हुआ नजर आएगा और भी बड़ा बनता हुआ नजर आएगा। और यहाँ पर HDFC bank की नहीं दोस्तों कोटक बैंक, आईसीआईसीआई बैंक, ये भी बहुत ही दिग्गज बैंक है। तो आपको जरूर बैंकिंग सेक्टर पर जरूर निवेश करके चलना चाहिए और वो भी अच्छे बैंक्स जिनका मैनेजमेंट अच्छा हो, जिनके फंडामेंटल्स अच्छे हो, जिनका ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा हो। सेकंड हम बात करते हैं यहाँ पर दोस्तों H D S H C L technologies की, जिसके नंबर्स हमको कल आते हुए देखने को मिले।
नंबर्स दोस्तों इनलाइन रहे हैं, जो मैनेजमेंट ने यहाँ पर एक्सपेक्ट, जो स्ट्रीट्स ने एक्सपेक्ट किया था उसके मुताबिक अगर रेवेन्यू ग्रोथ देखें तो कंपनी ने अपनी रेवेन्यू ग्रोथ अच्छी दिखाई है, प्रॉफिट ग्रोथ यहाँ पर अच्छे आए हैं, लेकिन यहाँ पर मार्जिन में थोड़ा डेंट हमको देखने को मिला है। उसके पीछे रीजन है दोस्तों अट्रिशन, 20% के आसपास अट्रिशन हमको देखने को मिला है। लेकिन एक अच्छी बात यह है कि यहाँ पर दोस्तों पिछले 12 साल की अगर मैं बात करूँ तो इनकी जो क्वार्टर ऑन क्वार्टर पर रेवेन्यू ग्रोथ है वो बहुत ही ज़बरदस्त आई है। करीब करीब दोस्तों यहाँ पर ट्वेल्व टू थर्टीन परसेंट की ग्रोथ हमको देखने को मिली है डॉलर डॉलर टर्म्स में, जो कि बीट करता हुआ नजर आए हैं इन्फोसिस को, टीसीएस को और विप्रो को। इन्फोसिस की जो डॉलर टर्म्स में रेवेन्यू ग्रोथ थी वो सेवन परसेंट की थी, टीसीएस की जो रेवेन्यू ग्रोथ थी डॉलर टर्म्स में वो फोर परसेंट की थी, विप्रो की अराउंड टू पॉइंट फाइव परसेंट की थी। तो उनके मुकाबले काफ़ी ज़बरदस्त यहाँ पर बीट करता हुआ नजर आया एचसीएल टेक्नोलॉजीज, तो वो एक पॉजिटिव चीज़ है। और साथ ही साथ जो मार्जिन, जो गाइडेंस दी है मार्जिन के, वो नाइनटीन से ट्वेंटी परसेंट के दिए हैं दोस्तों, अपने आप में अच्छे गाइडेंस है। इसका मतलब यहाँ से पूरा सेक्टर ये ग्रो होता हुआ नजर आएगा। और HCL technologies one of the leader है दोस्तों, आप कह सकते हैं कि दिग्गज जो चार पाँच बड़े यहाँ पर जो आईटी फर्म्स है उसमें इनका नाम आता है। तो इसको आप अगर आप एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर्स हैं तो इन्वेस्टर हैं तो बने रहिए, कोई दिक्कत की बात नहीं। अगर आप फ्रेश इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो यहाँ पर भी दोस्तों आप फ्रेश इन्वेस्टमेंट कर, कर सकते हैं। और बाय ऑन डिप वाले स्टॉक है दोस्तों, कोई प्रॉब्लम यहाँ पर नहीं है। नंबर्स जो हैं अच्छे रहे हैं, लेकिन आगे जो ग्रोथ है वो भी अच्छी है, क्योंकि इनकी जो पाइपलाइन है वो भी काफ़ी बेहतरीन तरीके से यहाँ पर ग्रो हुई है, जहाँ पर करीब करीब यहाँ पर I think two point one five billion dollar की इनकी पाइपलाइन हमको होती हुई देखने को मिली है। तो डील पाइपलाइन भी काफ़ी अच्छी है, तो लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी अच्छी स्टोरी है। एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर्स हैं, बने रहिए, फ्रेश करना चाहते हैं इन्वेस्टमेंट तो बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटेजी आप फॉलो कर सकते हैं एचसीएल टेक्नोलॉजीज में। नेक्स्ट है दोस्तों यहाँ पर deepak nitrite, अपने आप में दोस्तों बहुत ही दिग्गज कंपनी है, इसके बारे में कई बार मैं वीडियोस बना चुका हूँ काफ़ी निचले स्तरों से। और एक अपडेट है इसमें दोस्तों, एलआईसी ने यहाँ पर अपने स्टेक को डबल कर लिया है deepak nitrite में, तो ये कि काफ़ी पॉजिटिव है। और दीप देखिए एलआईसी दोस्तों एक ऐसा बड़ा इंस्टीट्यूशन है जो लॉन्ग टर्म के लिए यहाँ पर आता है, तो एलआईसी में यहाँ पर एलआईसी ने अगर यहाँ पर निवेश किया है तो डेफिनेटली यहाँ पर कुछ ना कुछ पॉजिटिव देखा है, तभी दोस्तों यहाँ पर अपने स्टेक को डबल किया है। बात करते हैं deepak nitrite की, तो deepak nitrite के दोस्तों ट्वेंटी फोर्थ जनवरी को नंबर्स आने वाले हैं। तो नंबर्स इस बार के जो पिछली बार के मुकाबले अच्छे आ सकते हैं। मार्जिन्स का जो पिछली बार प्रेशर था वो थोड़े बहुत ग्रेजुअली इंप्रूव होते हुए देखने को मिल सकते हैं, और उसकी वजह से आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको एक ट्रेंड रिवर्सल ऑलरेडी होता हुआ देखने को मिला है। ट्रेंड में एक हमको रिवर्सल होता हुआ देखने को मिला, पॉजिटिव ट्रेंड में स्टॉक आ चुका है। और साथ ही में अगर बात करते हैं फ्यूचर की, तो करीब दोस्तों बारह सौ से पंद्रह सौ करोड़ का यहाँ पर केपेक्स ऑलरेडी ये कर रहे हैं। नए मतलब प्रोसेस के थ्रू ये अपने प्रोडक्ट्स को, इंटरमीडिएट्स को डेवलप कर रहे हैं, जो कि फार्मा, फार्मा और एग्रो सेक्टर को केटर करेगा। साथ ही साथ मुझे लगता है दोस्तों यहाँ पर मार्जिन्स री रेटिंग भी होती हुई देखने को मिल सकती है, क्योंकि अब ये डाउन स्ट्रीम जो, जो प्रोडक्ट्स हैं, जो सॉल्वेंट्स हैं, उसमें जा रहे हैं। तो वहाँ पर दोस्तों आप मान के चलिए कि जो इनका फाइन स्पेशलिटी वाला बिजनेस है वो आपको एक मार्जिन्स में इंप्रूवमेंट दिखाता हुआ नजर आ सकता है, जिसके बारे में ऑलरेडी मैं डिटेल में बात कर चुका हूं। तो इसको भी दोस्तों आप करंट मार्केट प्राइस पे लॉन्ग टर्म के लिए बाय कर सकते हैं। और बाय ऑन डिप्स वाला ये भी स्टॉक है, यहाँ पर भी गजब का मैनेजमेंट है, फंडामेंटल्स हैं एंड फ्यूचर ग्रोथ यहाँ पर विजिबल नजर आती है। नेक्स्ट है दोस्तों इंडियन एनर्जी एक्सचेंज।
एक्सचेंज की जब बात होती है दोस्तों, तो देखिए जब भी दोस्तों यहाँ पर पावर एक्सचेंज की बात होती है तो आपको सिर्फ एक ही नाम यहाँ पर देखने को मिलेगा और with monopoly in the market यहाँ पर 90% से ज़्यादा का यहाँ पर मार्केट शेयर लेके बैठा हुआ इंडियन एनर्जी एक्सचेंज। इसको काफ़ी निचले स्तर पर दोस्तों मैं आपको रिकमेंड कर चुका हूँ, वहाँ से already two X three X already हो चुका है। लेकिन अभी भी अगर आपका लॉन्ग टर्म का नजरिया है तो मुझे लगता है दोस्तों यहाँ पर आपको बाय करके चल सकते हैं। यहाँ पर डेफिनेटली वैल्यूएशंस डिसेंट, मतलब वैल्यूएशंस अट्रैक्टिव नहीं है, फेयर भी नहीं है, थोड़े से हाई साइड पे ही देखने को मिलेंगे, लेकिन अगर लॉन्ग टर्म का नजरिया है आपका तो इसमें भी आप बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटेजी फॉलो कर सकते हैं। और यहाँ पर अब की बार जो नंबर आएंगे अच्छे आते हुए देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि जो पिछले दो महीने की बात करें तो वॉल्यूम्स काफ़ी राइज होते हुए देखने को मिले। और एक दोस्तों लॉन्ग टर्म स्टोरी है ये भी, क्योंकि इंडिया का जो पावर एक्सचेंजेस पे पेनिट्रेशन है वो अराउंड सिक्स टू सेवन परसेंट का ही है अभी भी, और जो डेवलप्ड इकोनॉमीज का पेनिट्रेशन है वो अराउंड दोस्तों थर्टी परसेंट का हमको देखने को मिलता है। तो हेडरूम ग्रो होने का काफ़ी अच्छा है। अगर आप दोस्तों इसको इन इन डिटेल जानना चाहते हैं इस बिजनेस मॉडल को, तो आप हमारी प्लेलिस्ट में जाकर बिजनेस एनालिसिस की प्लेलिस्ट चेक कीजिएगा, आपको इंडियन एनर्जी एक्सचेंज के रिगार्डिंग पूरी जानकारी मिल जाएगी। मैं इसमें इन्वेस्टेड हूँ, बायस्ड में हो सकता हूँ डेफिनेटली, लेकिन दोस्तों एक बार आप भी अपनी रिसर्च और स्टडी जरूर कीजिए। और इनकी जो सब्सिडी है iex यानी कि इंडियन गैस एक्सचेंज, वो भी दोस्तों एक ज़बरदस्त वैल्यू अनलॉकिंग वाला प्ले लगता है मुझे। वो भी जब लिस्ट होगा ना, बहुत ज़बरदस्त इसमें ग्रोथ हमको आती हुई देखने को मिलेगी, क्योंकि पावर एक्सचेंज एक्सचेंजेस पे हमको ये शिफ्ट होता हुआ देखने को मिलेगा। गवर्नमेंट की जो पॉलिसी रिफॉर्म्स हैं इसके रिगार्डिंग वो भी काफ़ी बेहतरीन है। अब इसमें दोस्तों एक रिस्क ज़रूर है, वो रिस्क क्या है, आई बटन में आपको मैं लिंक दूंगा, उस वीडियो को जाके आप देखिएगा ज़रूर, उसके बाद यहाँ पर निवेश करने के बारे में सोचिएगा। मैं यहाँ पर ऑलरेडी इन्वेस्टेड हूँ लॉन्ग टर्म के लिए, लेकिन एक बार अपनी रिसर्च और स्टडी दोस्तों आप ज़रूर कीजिएगा। नेक्स्ट है दोस्तों यहाँ पर motherson sumi, और इसके रिगार्डिंग दोस्तों पिछले एक हफ्ते में मैंने दो वीडियो बनाए हैं और हमने यहाँ पर क्लियर कट बोला था कि देखिए इस स्टॉक में अगर आपको फ्रेश निवेश करना है तो 260 एक बार क्रॉस करने दीजिए तभी कीजिएगा। जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर्स हैं उनको यहाँ पर बने रहना चाहिए। और हमने बात करी थी कि इसकी जो एक्चुअल वैल्यू है motherson sumi का जो स्टैंड अलोन बिजनेस है उसका अराउंड 180 से 200 तक हमको यह स्टॉक आता हुआ देखने को मिल सकता है। और आप देखिए चौदह तारीख की जब बात करें, चौदह तारीख को मैंने बोला था कि ये जो कंपनी जो motherson sumi stand alone business है ये एक्स डी डब्ल्यू एच यानी कि डोमेस्टिक वायरिंग हार्नेस वाला बिजनेस जो है x D W H trade करेगा, यानी कि इसमें हमको एडजस्टमेंट होते हुए देखने को मिलेगा। और हमने बात करी थी 180 से 200 तक ये स्टॉक हमको आता हुआ देखने को मिल सकता है और उसी रेंज में ये हमको देखने को मिल रहा है। अब जो भी इसमें एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर्स हैं जिन्होंने थर्ट तेरह तक यहाँ पर ऑलरेडी इस स्टॉक को खरीद लिया है, तो उनको यहाँ पर मार्च के आसपास नई लिस्टिंग जब होगी एम एस डब्ल्यू आई एल की, तो उसमें स्टॉक्स मिल जाएंगे। और यहाँ पर जो स्टॉक है इसमें एडजस्टमेंट ऑलरेडी हो चुका है, तो अगर आप एग्जिस्टिंग हैं तो बने रहिए, लॉन्ग टर्म के लिए अच्छी इस कंपनी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। साथ ही साथ ऑर्डर बुक भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। लेकिन जो इसमें सिर्फ उस बिजनेस के लिए निवेश किया था कि नए बिजनेस में हमको स्टॉक मिल जाए, तो वो यहाँ से निकल सकते हैं, और जो एग्जिस्टिंग जो इसमें लॉन्ग टर्म के लिए हैं वो बने रह सकते हैं। अगर ये स्टॉक करीब करीब 170 से नीचे जाता है तो मेरे ख्याल से इसमें और ज़्यादा प्रेशर आ सकता है, लेकिन अगर ये यहाँ पर सस्टेन करता है तो यहाँ पर आप बने रहिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन फ्रेश इन्वेस्टमेंट अभी भी मैं यहाँ पर मेरा पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू है दोस्तों, मैं यहाँ पर नहीं बोलूँगा कि आप बाय कीजिए, एक बार इसको 260 क्रॉस करने दीजिए तभी बाय कीजिए, तभी इसमें एक हमको पॉजिटिविटी देखने को मिल सकती है। तो अगर आपने दोस्तों वो वीडियोज़ नहीं देखे हैं, उसमें मैंने पूरा रिस्ट्रक्चरिंग को डिटेल में समझाया है, नए बिजनेस का यहाँ पर क्या शेयर प्राइस रह सकता है, उसके पीछे क्या रीज़न है, क्या मार्केट कैप रह सकता है, उसके पीछे क्या रीज़न है, मैंने डिटेल में समझाया है। आई बटन में मैं लिंक दे दूंगा, आप ज़रूर जाके उसको देखिएगा। नेक्स्ट है दोस्तों यहाँ पर हिंदुस्तान फूड्स। हिंदुस्तान फूड एक काफ़ी अच्छी कंपनी है, इसको मैंने काफ़ी टाइम पहले कवर किया था, रिसेंटली मैंने इसको कवर नहीं किया, लेकिन दोस्तों कंपनी काफ़ी अच्छी है, फंडामेंटल्स काफ़ी अच्छे हैं। एक इकलौता कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरर है जहां पर ये कंपनी एफएमसीजी कंपनीज के लिए, जो बड़ी एमएनसीज हैं, जो कंज्यूमर ड्यूरेबल्स कंपनीज हैं, उनके लिए दोस्तों यहाँ पर ये कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। और यहाँ पर अगर आप देखें तो पिछले 3 दिनों में काफ़ी गजब की हमको यहाँ पर बाइंग होती हुई देखने को मिली है। तो ये दोस्तों स्टॉक भी काफ़ी अच्छा है, अगर आप इसमें ऑलरेडी एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर हैं तो बने रहिए, लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी अच्छी स्टोरी मुझे नजर आती है। अब फ्रेश इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो मेरे ख्याल से 2500 इस, इसमें एक बार क्रॉस करने दीजिए, तब इसमें अच्छी खासी तेजी आएगी। लेकिन हाँ, अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए निवेश कर रहे हैं, 5 साल आपका नजरिया है, तो करंट मार्केट प्राइस पे आप बाय कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका शॉर्ट टर्म का नजरिया है अगले आने वाले एक से एक साल का, तो मेरे ख्याल से 2500 के पार ही एक बार जाने दीजिए, तब इसमें बाय, बाय कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी कंपनी है, कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों यहाँ पर, चाहे रिलैक्सो हो गया, बाटा हो गया, हिंदुस्तान फूड हो गया, इमामी हो गया, रैकेट बेनकी सर, बहुत बड़ी लिस्ट है इनके जो कस्टमर्स हैं। और देखिए बिजनेस अपना लगातार आउटसोर्स कर रही हैं ये कंपनीज ताकि उनके कैपिटल एलोकेशन अच्छा हो, उनकी एफिशिएंसी आए, उनके बैलेंस शीट में एफिशिएंसी आए, तो वो अपने आप बिजनेस को लगातार आउटसोर्स कर रहे हैं। और हिंदुस्तान फूड यहाँ पर एक ज़बरदस्त प्लेयर है, लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप ऑलरेडी इनका अपने कस्टमर्स के साथ बना हुआ है। और एक हाई एंट्री बैरियर वाला बिजनेस है जहाँ पर एक स्टैंडर्ड, अ, जो है क्वालिटी स्ट्रिंजेंट क्वालिटी कंट्रोल्स होते हैं, स्टैंडर्ड रेगुलेशंस हैं, तो एक काफ़ी लंबा जेस्टेशन पीरियड है। तो हिंदुस्तान फूड यहाँ पर दोस्तों कंपनी अच्छी है, इसमें आप बने रहिए। फ्रेश इन्वेस्टमेंट करना है तो 2500 एक बार क्रॉस करने दीजिए। नेक्स्ट कंपनी है यहाँ पर one and only Laurus lab. इसके बारे में दोस्तों हम यहाँ पर कई बार वीडियो बना चुके हैं। काफ़ी इसमें गिरावट हुई, निचले स्तर पे आप देखेंगे तो एक, अ, क-, बेस फॉर्मेशन बनता हुआ नजर आ रहा है और यहाँ से दोस्तों ये ऊपर जाने के लिए तैयार है, ऐसा मुझे लगता है। अब की बार जो नंबर आएंगे अच्छे आ सकते हैं, लेकिन दोस्तों ये लॉन्ग टर्म की स्टोरी है, नंबर खराब भी आते हैं, अगर गिरावट भी होती है ना तब भी दोस्तों मैं तो इसमें बाय करने वाला हूँ, क्योंकि मुझे दोस्तों यहाँ पर इनका जो सी डी एम ओ बिजनेस है और जो, जो सिंथेसिस, जो C D M O synthesis वाला और जो बायोलॉजिक्स वाला बिजनेस है, मुझे लगता है काफ़ी अच्छा ग्रो होगा। ये भी एक मैनेजमेंट बैट है, जस्ट लाइक deepak nitrite। जो यहाँ पर जो सत्यनारायण चावा जी है उन्होंने अब पास्ट में प्रूफ करके दिखाया, उन्होंने अपने, अ, जो ए आर वी वाला बिजनेस है जो, अ, वो वाला उसको इतना अच्छा सा, खासा ग्रो किया, तो अब ये वाला जो सी डी एम ओ सिंथेसिस वाला बिजनेस है इसको भी ये ग्रो करेंगे, साथ ही साथ बायोलॉजिक्स वाला बिजनेस जहां पर ये अपनी फर्मेंटेशन कैपेसिटी को लगातार बढ़ा रहे हैं। और सी डी एम ओ में इनके पास एक बहुत बड़ा दोस्तों यहाँ पर एक रिसेंटली उन्होंने फार्मा कंपनी के साथ एक मल्टी ईयर एग्रीमेंट भी किया है, तो जो दर्शाता है इनके पास किस प्रकार की कैपेबिलिटी है। नॉन ए आर वी वाला बिजनेस इनका डेफिनेटली ग्रो होगा और नॉन ए आर वी वाला बिजनेस ग्रो होगा तो इनका जो जेनरिक वाला बिजनेस है उसका थोड़ा सा मेरे को लगता है कि रेवेन्यू कंट्रीब्यूशन कम होगा, तो इनका जो मार्जिन्स वाला जो फ्लक्चुएशन है वो कम होते हुए नजर आएंगे, और जो नॉन ए आर वी सी डी एम वाला बिजनेस ग्रो होगा तो इनके मार्जिन्स वापस से बढ़ते हुए नजर आएंगे। तो ये भी दोस्तों एक री रेटिंग कैंडिडेट बन, बन सकता है फ्यूचर में, अभी आपको देखने को मिलेगा। इसके इतने वैल्यू जो है पी आपको देखने को नहीं मिलेगा। वो इसलिए नहीं मिलता क्योंकि ये बेसिकली एआरवी वाला जो सेगमेंट है, एक मार्जिन में इसमें फ्लक्चुएशन रहता है बिकॉज ऑफ रॉ मटेरियल, लेकिन अपने नॉन एआरवी को ये ग्रो कर रहे हैं। तो एक लॉन्ग टर्म की स्टोरी है, असली स्टोरी एफ वाई ट्वेंटी थ्री से प्ले आउट होती हुई देखने को मिलेगी Laurus Labs में, ऐसा मेरा पर्सनल ओपिनियन है। एक बार अपनी रिसर्च और स्टडी जरूर कीजिए। तो करंट मार्केट प्राइस पे ये भी एक डेफिनेट बाय यहाँ पर नजर आता है। नेक्स्ट है दोस्तों यहाँ पर इंडिया मार्ट, एक ज़बरदस्त प्लेटफॉर्म बिजनेस है दोस्तों। यहाँ पर देखिए काफ़ी गिरावट हुई पिछले एक साल से, बिल्कुल भी ये स्टॉक नहीं चला है, लेकिन एक गजब के फंडामेंटल्स वाली कंपनी है, गजब का बिजनेस मॉडल है, एक प्लेटफॉर्म बिजनेस है। बेसिकली आप कह सकते हैं कि, अ, सॉफ्टवेयर एज ए सर्विस ये कंपनी प्रोवाइड करती है, यानी कि एक सास बेस्ड मॉडल है, जो है फुल प्रूफ सास नहीं है, लेकिन हाँ प्राइमरी सास बेस्ड मॉडल पे ये कंपनी काम कर रही है। एक नेटवर्क इफेक्ट यहाँ पर इनको डेफिनेटली प्ले आउट करता हुआ नजर आएगा और जो कलेक्शंस की ग्रोथ है वो भी बढ़ती हुई नजर आएगी। तो मुझे लगता है इस लेवल पे एक डेफिनेट बाय इंडिया मार्ट भी बनता हुआ नजर आता है। इसको भी मैं कई बार कवर कर चुका हूँ। ये दोस्तों जब स्टॉक भागेगा तो फिर हाथ नहीं आएगा, ऐसा मुझे लगता है। और जिस प्रकार का मैनेजमेंट का अप्रोच है, लगातार आप देखिए नए नए बिजनेस वर्टिकल्स में ये कंपनी अपने, अ, कैश फ्लोज को रीइन्वेस्ट कर रही है। अभी हाल ही में इन्होंने एक और कंपनी को कंपनी में एक्वायर किया है, मतलब, अ, जो है पार्शियल, अ, स्टेक एक्वायर किया उस कंपनी में। उससे पहले आप देखिए शिपवे टेक्नोलॉजीज हो गया या फिर दूसरी कंपनीज में लगातार अपने बिजनेस को, अ, जो है दूसरे वर्टिकल्स में अपने सेगमेंट्स को ग्रो कर रहे हैं। तो बेसिकली नेटवर्क इफेक्ट यहाँ पर हमको अच्छा काम करता हुआ देखने को मिलेगा। और business B to B e commerce space में 65% का मार्केट शेयर ऑलरेडी है, गजब की इनके पास प्रोडक्ट लिस्टिंग्स है। तो ये भी दोस्तों एक गजब का बिजनेस मुझे लगता है और मैं इसमें ऑलरेडी इन्वेस्टेड हूँ। तो एक बार अपनी रिसर्च और स्टडी भी आप जरूर कीजिए। तो आई होप ये वीडियो दोस्तों आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, जहाँ पर हमने 8 स्टॉक्स के बारे में बात करी, उनसे जुड़ी हुई अपडेट्स के बारे में हमने बात करी। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और इसी प्रकार के updates and research based contents के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए दोस्तों, और एफर्ट को जरूर लाइक करके अप्रिशिएट कीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.